नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel जेनी एजुकेशन पे। आज हम बात करेंगे orthodex gel के बारे में। इस orthodex gel के क्या उपयोग हैं, क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए इसको यूज़ करते टाइम और इसके अंदर कौन-कौन से इंग्रेडिएंट प्रेजेंट होते हैं, पूरी डिटेल से इस orthodex gel के बारे में हम बात करने वाले हैं। तो यहाँ पर orthodex gel इसका ब्रांड नेम है, ये 50 ग्राम का है और इसके अंदर इंग्रेडिएंट की बात करें तो लिनसीड ऑयल इसके अंदर प्रेजेंट होता है, diclofenac sodium, methyl salicylate, menthol and benzyl alcohol इसके अंदर प्रेजेंट होता है। सो, यहाँ पर diclofenac sodium and methyl salicylate जो कि non steroidal anti inflammatory drug है, शरीर में अगर कहीं भी pain हो रहा है, दर्द हो रहा है या स्वेलिंग हो रही है, inflammation हो रहा है, तो उसके treatment में orthodex gel को यूज़ कर सकते हैं। सो, ये किसके लिए यूज़ हो रही है? For fast relief from pain, swelling and inflammation. यानी अगर बॉडी में, शरीर में बाहरी रूप से यानी बाहरी भाग पर कहीं भी pain अगर हो रहा है, स्वेलिंग हो रही है या inflammation हो रहा है, तो उसके लिए orthodex gel को आप अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि कंधे में pain होना, शरीर में अगर कहीं जॉइंट है तो जॉइंट में अगर pain हो रहा है तो उसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। back pain के लिए अप्लाई कर सकते हैं, हाथ में अगर दर्द हो रहा है तो उसके लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं। सो अब बात करते हैं इसके कॉम्पोजिशन के बारे में, इसके अंदर क्या-क्या कॉम्पोजिशन प्रेजेंट होता है। सो यहाँ पर देखिए इसके अंदर कॉम्पोजिशन लिनसीड ऑयल इसके अंदर प्रेजेंट होता है as per British pharmacopoeia 3% weight by weight present होता है। डाइक्लोफेनिक डाई इथाइलामाइन प्रेजेंट होता है as per British pharmacopoeia 1.16% weight by weight. तो यहाँ पर ये जो डाइक्लोफेनिक डाई इथाइलामाइन है ये equivalent to diclofenac sodium. Methyl salicylate as per Indian pharmacopoeia 10% weight by weight present होता है। मेंथॉल इसके अंदर as per Indian pharmacopoeia 5% होता है जो कि वेट बाई वेट है। Benzyl alcohol as per Indian pharmacopoeia 1% weight by weight present होता है। सो यहाँ पर ये benzyl alcohol as a preservative use किया गया है, यानी इस जेल के अंदर ये प्रिजर्वेटिव की तरह वर्क करेगा। orthodex gel को ये प्रिजर्व करके रखेगा, जल्दी ही ये ख़राब नहीं होगी। जेल बेस इसके अंदर यूज़ किया गया जो कि क्वांटिटी सफिशिएंट है। स्टोरेज कंडीशन की बात करते हैं, store in a cool and dark place, do not freeze. तो इसको ऐसे प्लेस पर रखना है जो कि कूल हो और डार्क हो। कुछ दवाइयाँ, ड्रग्स ऐसी होती हैं जो लाइट सेंसिटिव होती है, लाइट की वजह से ख़राब हो जाती है, तो इसको डार्क एंड कूल प्लेस पे रखना है और फ्रीज करके नहीं रखना है, डू नॉट फ्रीज। यहाँ पर डोजेज़ की बात करते हैं as directed by the physician, यानी जो physician प्रिस्क्राइब करते हैं उनके अनुसार ही इसकी डोज का यूज़ करना है, यानी कितनी डोज यूज़ करनी है। Keep out of reach of children, चाहे वो कोई भी मेडिसिन हो आपको बच्चों की पहुंच से दूर रखना है। Warning, to be sold by retail on the prescription of a registered medical practitioner only. तो कोई भी दवाई हो आप उसको बिना डॉक्टर की सलाह के और प्रिस्क्रिप्शन के कहीं से भी नहीं ले सकते हैं।
सो, कोई भी मेडिसिन हो, आपको एक बार डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए, उनकी प्रिस्क्रिप्शन के अनुसार ही, जो डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं उनके अनुसार ही कोई भी दवाई यूज़ करनी चाहिए। फॉर एक्सटर्नल यूज़ ओनली। तो ये जो मेडिसिन है orthodex gel, ये एक्सटर्नल यूज़ के लिए है, आप इसको एक्सटर्नली अप्लाई कर सकते हैं। Manufactured by Psychotropes India limited इसको मैन्युफैक्चर करती है। सो, और डिटेल से जानते हैं इसके यूज़ के बारे में। तो ये जो यूज़ हो रही है, एक तो mascular pain के लिए यूज़ हो रही है, यानी शरीर में अगर मसल्स में कहीं pain हो रहा है तो उसके लिए आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और back pain यानी लोअर back pain अगर हो रहा है तो उसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। joint pain के लिए आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। सो देखिए, दर्द, सूजन और जकड़न के लिए आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, यानी शरीर में अगर कहीं भी दर्द हो रहा है, सूजन हो रही है, जकड़न हो रही है तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। सिंपली आप, आप इसको कैसे अप्लाई कर सकते हैं, तो जहाँ पर भी pain अगर हो रहा है, जिस साइड पर pain हो रहा है, दर्द हो रहा है, स्वेलिंग हो रही है, उस एरिया को आप वॉश कर लीजिए, फिर आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आज हमने बात किया orthodex gel के बारे में, इसके यूज़, सावधानियाँ क्या रखनी चाहिए, पूरी डिटेल से हमने आपको बताया है। सो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि इस चैनल पर आपको हमेशा ही ऐसी वीडियो मिलती रहेगी। Thank you very much for watching this video.